हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो सेशन में। आज के इस वीडियो सेशन में हम फरवरी मंथ के जितने भी हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स हैं उनको हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो का जो मेन सोर्स है जहाँ से इसके क्वेश्चंस कंपाइल किए गए हैं वो है एक तो गिरिराज, ठीक है, और द ट्रिब्यून से मैंने यहाँ पे कंपाइल किए हैं क्वेश्चंस। तो इतना सारा डाटा कलेक्ट करने के लिए भी हमारे को भी मेहनत करनी पड़ती है, तो आपसे रिक्वेस्ट है आप वीडियो को पूरा देखना, आपके एग्जाम्स के लिए यूज़फुल रहेगा, ठीक है। और लास्ट में आकर अपना जो फीडबैक है, ठीक है, उसको ज़रूर देना, और जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो इतनी सिंपल सी रिक्वेस्ट है आप सभी से। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो सेशन को। देखते हैं फर्स्ट करंट अफेयर क्या कह रहा है। HP's rank in gross enrolment ratio as per the All India Survey of Higher Education. सबसे पहले तो आपने याद रखना है ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो जो है ये सर्वे किसके द्वारा करवाया गया था, हायर एजुकेशन, ठीक है, एजुकेशन से रिलेटेड ये सर्वे था। इसमें हिमाचल प्रदेश की जो रैंक है वो क्या है, तो फर्स्ट स्थान हासिल किया है तमिलनाडु ने और सेकंड पोजीशन पर रहा है हमारा हिमाचल प्रदेश, ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। सेकंड करंट अफेयर है who got national award in 2022 for promotion of GI tagged product Chamba Rumal of HP. किसे जो है नेशनल अवार्ड से 2022 में सम्मानित किया गया था, जिन्होंने जो है चंबा रुमाल जिसे जीआई टैग का दर्जा प्राप्त है उसके प्रमोशन के लिए काम किया था, तो वो थी दिनेश कुमारी। नेक्स्ट है who has selected as international kick boxing referee from Himachal Pradesh. Himachal Pradesh से अंतर्राष्ट्रीय किक बॉक्सिंग में रेफरी के रूप में किसे चुना गया है? इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है। हिमाचल से चुना गया है हरीश चंद्र को, और हरीश चंद्र कहाँ से बिलोंग करते हैं? शिमला से। नेक्स्ट है Gochi festival celebrated recently belonged to which district of HP. हाल ही में गोची उत्सव हिमाचल प्रदेश में जो मनाया गया वो किस जिले से संबंधित है? तो Gochi festival is related to Lahaul and Spiti, ठीक है, और किस वैली में ये पर्टिकुलर मनाया जाता है? गेहर वैली में, ये भी आपने याद रखना है। अगला है which places of HP have been declared wetlands of national importance for promoting their conservation. Himachal Pradesh के किन स्थानों को उनके संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि घोषित किया गया है? हिमाचल प्रदेश में किस स्थान को जो है वो वेटलैंड यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है? तो वो प्लेस है खजिया और रिवालसर, और किसके द्वारा इनको डिक्लेयर किया गया है? By the ministry of environment. जो मिनिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं ना, वो आपने ज़रूर याद रखने हैं। हिमाचल प्रदेश में जो रामसर साइट्स है उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो टोटल कितनी है? तीन। कौन कौन सी? एक तो है पौंग डैम जो कि है कांगड़ा में, रेणुका जो कि है सिरमौर में, चंद्रताल जो कि है लाहौल एंड स्पीति में। और एक फैक्ट आपने याद रखना है, वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है सेकेंड ऑफ फेब, ठीक है, तो ये भी आपने ज़रूर याद रखना है। अगला है sixth, HP has signed a MOU to provide consultancy services for establishing state of art automated milk processing plant with home.
एचपी ने अत्याधुनिक स्वचालित दूध प्रसंस्करण संयंत्र की स्थापना के लिए परामर्श सेवाएं प्रदान करने के लिए किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? हिमाचल प्रदेश ने ऑटोमेटेड मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट के लिए किसके साथ एमओयू पे साइन किए हैं? तो वो है एनडीडीबी। इसकी फुल फॉर्म की अगर हम बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड। तो ये आपने ज़रूर याद रखना है, ठीक है, कि हिमाचल प्रदेश ने किसके साथ एमओयू साइन किया है related to milk processing plant. अब ये जो ऑटोमेटेड मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट है ये कहाँ पे है? डगवार कांगड़ा में, ठीक है। और इसकी जो कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो कितनी है? 1.5 लाख पर लीटर पर डे। और एक्सपेंड कहाँ तक की जा सकती है? 3 lakh litre per day. First phase में अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो कितना इस पर खर्च आएगा? 225 करोड़। तो ये सारे पॉइंट्स आपने याद रखने हैं। नेक्स्ट है seventh, first robotic lab will be built in which district? First robotic lab कहाँ पे ओपन की जाएगी? डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में। नेक्स्ट है एट्थ, फर्स्ट फीमेल सूबेदार ऑफ इंडियन आर्मी। तो फर्स्ट फीमेल सूबेदार कौन है इंडियन आर्मी की? हाल ही में जो बनी है प्रीति रजाक। तो इस पॉइंट को तो आपने ज़रूर याद रखना है। नेक्स्ट है which state has launched Kalaignar sports kit. तो इसमें जो है स्पोर्ट्स को विलेज लेवल पे बढ़ावा देने के लिए इस तरह की जो किट्स है वो विलेज लेवल पे प्रोवाइड की जाएगी। तो ये किसने लॉन्च की है? तमिलनाडु में। अगला है tenth, recently Himachal's first space lab inaugurated at. हाल ही में हिमाचल प्रदेश की फर्स्ट स्पेस लैब का जो उद्घाटन है वो कहाँ पर किया गया? तो हिमाचल प्रदेश में बिलासपुर के एक गवर्नमेंट स्कूल में जो है, पर्टिकुलर बात करें तो घुमारवीं के एक गवर्नमेंट स्कूल में जो है वो फर्स्ट स्पेस लैब जो है वो सेटअप की जाएगी। और ये जो स्पेस लैब होगी वो किसके द्वारा डेवलप की जाएगी? इसरो के द्वारा। तो ये भी आपने ज़रूर याद रखना है। अगला करंट अफेयर है eleven, how many rupees will be given to three big railway projects of Himachal Pradesh in union budget. हाल ही में जो यूनियन बजट पेश हुआ है उसमें तीन बड़े रेलवे प्रोजेक्ट्स की बात की गई है। उसमें जो है हिमाचल प्रदेश को कितने करोड़ जो है वो आवंटित किए जाएंगे। तो आपने ये अमाउंट याद रखना है 1902, ठीक है। अगर इसकी एक्सप्लेनेशन पे जाए तो भानुपल्ली परियोजना लेह रेल लाइन जो है, ठीक है, इसके लिए सबसे ज़्यादा 1000 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। उसके बाद चंडीगढ़ बद्दी जो रेलवे लाइन है उसके लिए 450 करोड़ का है और नंगल तलवाड़ा रेलवे लाइन जो है इसके लिए चार सौ बावन करोड़ जो है वो स्वीकृत किए गए हैं। अगला है twelfth, capacity of Sunni dam hydro electric project. तो सुन्नी डैम जो है इसकी उत्पादन क्षमता कितनी है? 382 मेगावाट। तो ये आपने ज़रूर याद रखना है। इसी तरह से हम लूरी जो फर्स्ट प्रोजेक्ट है इसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। इसकी क्षमता कितनी है? 210 मेगावाट। और लूरी स्टेज टू का जो प्रोजेक्ट है इसकी क्षमता कितनी है? 172 मेगावाट। तो ये भी आपने ज़रूर याद रखना है। और सुन्नी डैम की कितनी है? 382। एग्जीक्यूटिंग एजेंसी कौन सी है इसकी? S J V M.
अगला है thirteen amount provisioned for Himganga scheme. Himganga scheme के लिए कितना अमाउंट जो है वो स्वीकृत किया गया है? तो कितना है? 500 करोड़। अगला है fourteen which Lok Adalat have been started by the HP government to settle the revenue related matters of the common people. Himachal Pradesh सरकार ने रेवेन्यू से जुड़े जो भी मैटर्स रहते हैं उनके समाधान के लिए जो लोक अदालत एस्टेब्लिश की है उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है इंतकाल रेवेन्यू लोक अदालत। अगला है fifteen young researcher award 2023 in Japan is given to. Japan में यंग रिसर्चर अवार्ड जो है वो किसे दिया गया? तो वो दिया गया है पंकज अत्री को। और कहाँ से बिलोंग करते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगला है सिक्सटीन इंपॉर्टेंट है, who had been made the ambassador of tourism for Himachal Pradesh. Himachal Pradesh की जो टूरिज्म एम्बेसडर है वो किसे बनाया गया है? तो वो है वंशिका परमार, जिन्होंने जो है 2022 में मिस अर्थ का जो खिताब है वो जीता था। और ये बिलोंग कहाँ से करते हैं? ये बिलोंग करते हैं हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट के नदौन तहसील से। अगला है seventeen which two Himachal cops shine in all India police duty meet at Lucknow. हाल ही में all India police duty meet को ऑर्गेनाइज किया गया और कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया ये आपने याद रखना है, लखनऊ में। और उसमें हिमाचल प्रदेश से दो कांस्टेबल, ये नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है जिनको सम्मानित किया गया। एक थे कांस्टेबल विजय कुमार, ठीक है, और दूसरे कांस्टेबल थे अमन कुमार। तो ये दोनों नाम आपको याद होने चाहिए। अगला है eighteenth, municipal corporation has started a survey to prepare a family register database. हाल ही में किस म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने जो है वो फैमिली रजिस्टर के लिए डाटाबेस बनाना स्टार्ट किया है? तो वो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है धर्मशाला। हिमाचल प्रदेश में कितने म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है? पाँच। एक है धर्मशाला, ठीक है, एक है शिमला, और बाकी के जो तीन है वो आपको कमेंट सेक्शन में बताने, सो that आपका जो रिवीजन है वो हो सके। अगला क्वेश्चन है nineteen, how long does the Lahaul Sharad Utsav run for. हाल ही में लाहौल स्पीति में जो है वो शरद उत्सव जो है वो मनाया गया, ठीक है। ये जो है वो दो मंथ तक चलेगा, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और इसका जो इनॉग्रेशन है शरद उत्सव का वो किसके द्वारा किया गया? हमारे सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू के द्वारा। अगला है twenty, when was the Swadesh Darshan scheme launched by the ministry of tourism. सबसे पहले तो ये याद रखो, स्वदेश दर्शन स्कीम जो है वो किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की गई? तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म, ठीक है। और किस वर्ष इसको लॉन्च किया गया था? वर्ष 2014-15। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी। अगला है twenty one, in which house of the Indian parliament did Harsh Mahajan secure a seat. हाल ही में जो इलेक्शन हुए हैं उसमें हर्ष महाजन ने किस पार्लियामेंट हाउस में जो है अपनी सीट सुनिश्चित की? तो हर्ष महाजन जो है वो किसके लिए चयनित हुए हैं? राज्यसभा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। और क्वेश्चन क्या बन सकता है, हर्ष महाजन जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं? तो ये बिलोंग करते हैं चंबा से, और चंबा से राज्यसभा में जाने वाले ये पहले व्यक्ति है।
अगला है 22 which region of India is hosting the Asian rafting championship 2024? 2024 की एशियन राफ्टिंग चैंपियनशिप जो है वो कहाँ पर आयोजित की जा रही है? तो वो आयोजित की जा रही है हिमाचल प्रदेश। और पर्टिकुलर बात करें तो हिमाचल प्रदेश में कहाँ पे की जा रही है? सुन्नी में, जो कि पड़ता है शिमला डिस्ट्रिक्ट। अगला है 23 which railway route of HP is targeted for the operation of hydrogen trains? हाल ही में हिमाचल के किस रेलवे ट्रैक पर जो है वो हाइड्रोजन ट्रेन्स जो है वो चलाई जाएगी? तो वो चलाई जाएगी कालका शिमला रेलवे लाइन। और इसकी जो लेंथ है वो कितनी है? 96 किलोमीटर। और आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कालका शिमला रेलवे लाइन का जो चीफ इंजीनियर था वो कौन था। अगला है 24 with whom did HRTC signed MOU for the cashless travel options? हाल ही में एचआरटीसी ने एक एमओयू साइन किया है ताकि जो लोग बसों में सफ़र करेंगे वो कैशलेस तरीके से ट्रैवल कर पाए। अगर उनके पास कैश नहीं है तो यूजिंग यूपीआई वो अपना जो किराया है उसको वो काट सके। तो एचआरटीसी ने साइन किया है MOU with State Bank of India. Right answer है ऑप्शन नंबर सी। अगला है 25 where is the longest single span cantilever bridge in the country located? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, तो इसको तो आपने ज़रूर पढ़ के जाना है। हाल ही में सिंगल स्पैन कैंटिलीवर ब्रिज का उद्घाटन किया गया। इस ब्रिज की खास बात है कि ये सबसे लॉन्गेस्ट कैंटिलीवर ब्रिज है पूरी कंट्री का, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number C. और पर्टिकुलर बात करें तो झंडूता, ठीक है, जो कि पड़ता है आपका बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में। और अगर एरिया की बात करें तो कहाँ पे है ये? बगछाल। तो ये आपने याद रखना है। और सिंगल स्पैन कैंटिलीवर ब्रिज कैसा होता है? इसमें जो है सिर्फ दो ही पिलर्स रहते हैं, ठीक है, और उन दो पिलर्स की जो लेंथ है वो कितनी है इसकी? 185 मीटर। और किस रिवर पे है ये? सतलुज रिवर, ये आपको याद रखना है। और इसका जो इनॉग्रेशन है वो जल्द ही किया जाएगा। अगला है 26 who inaugurated virtually the MSME technology centre in Himachal Pradesh? हाल ही में हिमाचल प्रदेश में एमएसएमई टेक्नोलॉजी सेंटर को एस्टेब्लिश किया गया और उसका जो इनॉग्रेशन है वो वर्चुअली किया गया। तो इस क्वेश्चन में यही पूछा है कि इसका इनॉग्रेशन वर्चुअली किसके द्वारा किया गया। तो इसका जो उद्घाटन है वो किया गया हमारे यूनियन मिनिस्टर जिनका नाम है नारायण राणे। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अब एमएसएमई की बात हो रही है तो इसकी फुल फॉर्म भी कई बार पूछ ली जाती है, ये हम ये जानना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इसकी फुल फॉर्म है माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस। पूरे इंडिया में तीन एमएसएमई सेंटर्स जो है उनको इनॉग्रेट किया गया। एक तो था हिमाचल प्रदेश के बद्दी जो कि सोलन डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, एक कानपुर जो कि उत्तर प्रदेश में है, और एक इम्फाल में किया गया जो कि मणिपुर में है। तो ये तीनों भी आपने नोट कर लेने हैं। अगला है 28 who won the gold medal in mixed martial art competition held in Mumbai. सबसे पहले तो आपने ये याद रखना है एक international mixed martial art competition organise किया गया और कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है ये? मुंबई में। इसमें हिमाचल प्रदेश की प्रियम नेगी जो है इन्होंने फर्स्ट स्थान हासिल किया है, ठीक है, और ये कहाँ की रहने वाली है? शिमला।
शिमला डिस्ट्रिक्ट की ये रहने वाली है। नंबरिंग में थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक हो गई है, ये होना था twenty nine. Which district hosted the ice hockey cup and ice speed skates championship? कौन से डिस्ट्रिक्ट ने आइस हॉकी कप और आइस स्पीड स्केट चैंपियनशिप की मेज़बानी की? तो हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति में इसको ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। और इसमें जो है हिमाचल प्रदेश ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है और कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया ये काजा में। नेक्स्ट है आज का last question, where is the tourism spring carnival 2024 taking place? Himachal Pradesh tourism के द्वारा टूरिज्म स्प्रिंग कार्निवल का आयोजन किया जा रहा है, जो कि चलेगा 25 से लेकर 29 फरवरी तक। तो इसको जो है कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? इसको किया जा रहा है धर्मशाला के दरी मेला ग्राउंड में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तो इस वीडियो लेक्चर में इतने ही करंट अफेयर्स को हम डिस्कस करेंगे। कहीं और से अगर मेरे को डाटा मिलता है तो उसको भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा, ठीक है। एच पी जी के की जो वीडियो सीरीज़ है वो हमारी ऑलरेडी चल रही है, जिसको आप अपना भरपूर प्यार दे रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ जो करंट अफेयर की सीरीज़ है इसको भी आप इतना ही पसंद करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करेगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.